Hey guys, welcome back to Invest Mindset. दोस्तों, हमें stocks में इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर mutual fund में, या फिर दोनों में? लेकिन अगर दोनों में करना है तो किस में कितना इन्वेस्ट करना चाहिए? ये क्वेश्चन मुझे काफ़ी सारे लोग पूछते हैं। I think ये क्वेश्चन मुझे आज तक सबसे ज़्यादा लोगों ने पूछा है। इसका रीज़न ये है कि हमारे इंडियन stock market में 5000 stocks है, तो ये बहुत ज़्यादा है। इसीलिए mutual funds इन्वेंट हुए थे ताकि हमें इतने सारे stocks में से अच्छे stocks को ढूंढने की मेहनत ना करना पड़े। लेकिन क्या आप लोगों को पता है कि इंडिया में 2500 से भी ज़्यादा mutual funds हो गए? मतलब इंडिया में stocks है 5000 और mutual fund है 2500। तो इसीलिए इन 2500 funds में से हम अच्छे funds चुने कैसे? जैसे अगर हम लार्ज कैप stocks और mutual funds की बात करें तो जो इंडिया की टॉप 100 कंपनीज होती है तो उन्हें हम लार्ज कैप कंपनीज कहते हैं, यानी कि बड़ी कंपनीज। तो हमारे पास इंडिया में लार्ज कैप कंपनीज 100 है, लेकिन उनके mutual funds यानी कि लार्ज कैप mutual funds 50 से भी ज़्यादा है। जैसे अगर आप रैंडमली गूगल पर सर्च करो इंडिया के लार्ज कैप mutual fund की लिस्ट, तो यहाँ पे हमको 56 लार्ज कैप funds दिख रहे हैं। तो सिर्फ एक ही कैटेगरी में 100 stocks आते हैं और 50 mutual funds आते हैं, और ये तो सिर्फ एक कैटेगरी है। फिर हमारे पास मिड कैप होते हैं, स्मॉल कैप होते हैं, flexi cap, hybrid mutual funds और ऐसे बहुत तरह के अलग अलग सेक्टर्स के mutual funds होते हैं। तो अब आपको इनमें से किस में इन्वेस्ट करना चाहिए? तो ये प्रॉब्लम काफ़ी सीरियस है, क्योंकि यहाँ पे चीज़ें सिंपल होने के बदले और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होती जा रही है। और कोई भी इंसान ये नहीं चाहेगा कि उसका हार्ड अर्न मनी कोई भी गलत जगह पे इन्वेस्ट हो जाए और उसे लॉस मिल जाए या फिर अच्छा प्रॉफिट ना मिले। तो इसीलिए अब आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस डिफिकल्ट टॉपिक को आज मैं एकदम सिंपल लैंग्वेज में समझाने वाला हूँ। और इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक आई ओपनर चीज़ भी बताऊंगा कंपाउंडिंग के बारे में, यानी ऐसी चीज़ जिसे समझ के आपके होश उड़ जाएंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में जो चीज़ मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ वो चीज़ आपको पूरे इंटरनेट पे सीखने नहीं मिलेगी, ये बात मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के लिए एक स्पेशल अनाउंसमेंट है कि फाइनली हमारा stock market इन्वेस्टिंग का कोर्स लॉन्च हो चुका है, जिस चीज़ के लिए आप लोगों ने काफ़ी सारी रिक्वेस्ट की थी ईमेल, डीएम और कमेंट्स करके। तो फाइनली वो कोर्स अब लाइव है और उसकी रिकॉर्डिंग भी अवेलेबल है और बहुत सारे लोगों ने कोर्स को पूरा देख के कंप्लीट करके सर्टिफिकेट्स भी ले लिया है और रिव्यूज़ भी हमें काफ़ी सारे अच्छे अच्छे मिल चुके हैं, जो कि आप इस स्क्रीन पर देख सकते हो। और मुझे काफ़ी खुशी है कि जो मेरा गोल है इस कोर्स के ज़रिए वो पूरा हो रहा है। आप लोगों को stock इन्वेस्टिंग में रियल कॉन्फिडेंस मिल रहा है, क्योंकि एक बहुत ही फेमस कोट है कि if you give a man a fish you feed him for a day, but if you teach a man how to fish you will feed him for life time. तो एक बार फिश देने के बदले, यानी stock टिप देने के बदले, फिशिंग कैसे करे, यानी खुद अच्छे stocks कैसे ढूंढ के इन्वेस्टिंग कर ले, ये मैंने इस कोर्स का गोल रखा है, ताकि आपको हर कुछ महीनों बाद किसी stock के गुरु के पास जाके उससे टिप मांगने की ज़रूरत ना पड़े। क्योंकि बेसिक्स ऑफ stock market से लेके फंडामेंटल एनालिसिस, वैल्यूएशंस और stock market की कौन सी गलती आपको नहीं करनी है, ये सब से लेके वेल्थ क्रिएटिंग सेक्टर्स और पास्ट के वेल्थ क्रिएटर stocks को, इन सब को मैंने इसमें स्टडी किया है, ताकि आपको ये stock market का गेम अच्छे से समझ में आ जाए। और बहुत जल्द आप लोगों के क्वेश्चंस को लेके मैं इस कोर्स में कुछ और न्यू वीडियोस ऐड करने वाला हूँ लास्ट चैप्टर में FAQ section में, जिसमें आप लोगों के कॉमन क्वेश्चंस के आंसर्स होंगे।
तो मैंने इस कोर्स को इस हिसाब से डिज़ाइन किया है कि आपको बोर भी ना हो और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स आपको सीखने मिल जाए कम से कम टाइम में, और आप इसे पूरा एंड तक देखो। और साथ ही साथ मैंने इसमें 7 डेज रिफंड पॉलिसी भी रखी है, क्योंकि मैं इतना कॉन्फिडेंट हूँ इस कोर्स की वैल्यू को लेके। तो अगर आप stock market से फाइनेंशियल फ्रीडम अचीव करके वेल्थ क्रिएट करना चाहते हो तो फिर आपको इस कोर्स को ज़रूर चेक करना चाहिए। इसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। जब आप उस पर क्लिक करोगे तो आपको एक ऐसी वेबसाइट दिखेगी। जब आप ऐड टू कार्ट पे क्लिक करोगे तो फिर आपको प्रोसीड का बटन दिखेगा, जिस पर क्लिक करके आप अपना नेम, नंबर, ईमेल ऐड करके इसमें से कोई भी पेमेंट ऑप्शन चुन के अपना ऑर्डर कंप्लीट कर सकते हो। फिर जैसे ही आपका पेमेंट कंप्लीट होगा तो फ़ौरन वहीं से आप लॉगिन करके अपना अकाउंट सेटअप कर सकते हो और फिर उसके बाद आप वहीं से कोर्स को देखना शुरू कर सकते हो। फिर उसके बाद अगर आपको फ्यूचर में कभी भी कोर्स देखना है तो आप इस वेबसाइट पे जाके गूगल से या ईमेल से लॉगिन करके यहाँ 3 लाइन पे क्लिक करके डैशबोर्ड पे क्लिक करके अपने कोर्स को देखना कंटिन्यू कर सकते हो। और इसको आप मल्टीपल टाइम्स भी देख सकते हो क्योंकि ये प्री रिकॉर्डेड लेक्चर्स है। और अगर इस पूरे प्रोसेस के दौरान आपको कोई भी डिफिकल्टी होती है, कोई भी परेशानी होती है, तो आप हमें हमारे सपोर्ट ईमेल या फिर इस व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कर सकते हो। तो अभी हम आते हैं हमारे टॉपिक के ऊपर। तो सबसे पहले बिना टाइम वेस्ट किए मैं वो सबसे इंपॉर्टेंट आई ओपनर चीज़ आप लोगों को बताता हूँ। तो वो है कि आपको ज़्यादा रिटर्न कहाँ से मिलेगा, क्योंकि अल्टीमेटली हम सब यही चाहते हैं कि कैसे हम जल्दी फाइनेंशियल फ्रीडम अचीव करके अमीर बने। तो यहाँ पे इस कॉन्सेप्ट को सिंपल करने के लिए मैं आप लोगों से एक सिंपल क्वेश्चन पूछता हूँ। मान लो दो दोस्त थे, सनी और मोंटी। सनी stock पोर्टफोलियो बनाता है और मोंटी mutual fund पोर्टफोलियो। दोनों 10-10 लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं, लेकिन मोंटी अपना 10 लाख रुपया 10 अलग अलग mutual funds में इन्वेस्ट करता है, यानी हर एक mutual fund में 1-1 लाख रुपया। और सनी 10 अलग अलग stocks में इन्वेस्ट करता है, यानी हर एक stock में 1-1 लाख रुपया। मतलब mutual funds वर्सेस stock, मतलब एक पोर्टफोलियो पूरा mutual fund का और एक पोर्टफोलियो पूरा stocks का। अब मान लो काफ़ी साल गुजर गए, जैसे 20 साल, और उसके बाद मोंटी को अपने हर एक mutual fund से कुछ इस तरह का रिटर्न मिला। तो उसके जो 10 mutual funds थे उसमें से 5 funds में से उसे 13-13% का एवरेज ईयरली रिटर्न मिला। यानी कि उसका वो 1 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट जो उसने एक mutual fund में किया था, तो वो हर साल 13% के रेट से 20 साल तक ग्रो हुआ। तो 5 mutual funds का रिटर्न 13% का रहा, 2 mutual fund से उसको 14-14% का रिटर्न मिला और 3 mutual fund से उसे 17-17% का रिटर्न मिला। और दूसरी तरफ सनी को अपने stock से कुछ इस तरह का रिटर्न मिला। उसके 3 stocks फेल हो गए, 0%, यानी उसको प्रॉफिट तो क्या लॉस हो गया। 2 stock से उसको सिर्फ 2-2% का रिटर्न मिला, मतलब एफडी से भी बुरा, मतलब उसके 10 में से 5 stock तो फेल हो गए। 3 stock से उसको 18-18% का रिटर्न मिला, एक stock से उसे 26% का रिटर्न मिला और लास्ट एक stock से उसको 30% का रिटर्न मिला। अब ये नंबर्स मैंने थोड़े एक्सट्रीम और रियलिस्टिक रखने की कोशिश की है, क्योंकि जब आप mutual fund में इन्वेस्ट करते हो तो आपको लॉन्ग टर्म में जैसे 20 साल में 0% का या माइनस में रिटर्न मिलेगा, इसके चांसेस बहुत कम है। आपको कुछ ना कुछ रिटर्न तो मिल ही जाता है, जैसे 8-10% का या 15% का।
लेकिन आपको लॉन्ग टर्म में 25-30% का रिटर्न मिल जाएगा, इसके चांसेस भी बहुत कम होते हैं, क्योंकि mutual funds बहुत सारे stocks का एक पोर्टफोलियो होता है। लेकिन stock से आपको 25-30% का रिटर्न मिल सकता है, लेकिन गिने चुने stock से ही आपको हर एक stock से बहुत ज़्यादा रिटर्न मिलेगा ऐसा होना भी बहुत मुश्किल है। लेकिन यहाँ पे stock से आपका पैसा जीरो भी हो सकता है, इसके चांसेस होते हैं, या फिर आपको 2-4% का मामूली रिटर्न भी मिल सकता है। तो यहाँ पे मैंने आप लोगों को इन दोनों के पोर्टफोलियो के इंडिविजुअल इन्वेस्टमेंट्स का रिटर्न बताया, और आप लोगों के लिए मेरा क्वेश्चन ये है कि फ्यूचर में इन दोनों में से कौन सबसे ज़्यादा वेल्थ क्रिएट करेगा। तो बहुत सारे लोग यहाँ पे मोंटी को यानी mutual fund को विनर कहेंगे, क्योंकि stock पोर्टफोलियो में 5 stock तो वैसे ही फेल हो गए, और अगर हम इनके पूरे पोर्टफोलियो का रिटर्न देखें तो हम इसका एक एवरेज निकाल सकते हैं जो पोर्टफोलियो का एवरेज रिटर्न होगा। जैसे 5 mutual fund से 13% का रिटर्न मिला था, तो 13 + 13 + 13 + 13 + 13, फिर +14 + 14, फिर +17 + 17 + 17। ये 10 के 10 mutual funds का हमने रिटर्न ऐड किया और इसको हम डिवाइड करेंगे 10 से, जो होता है 14.4%। तो यहाँ पे हमने एक सिंपल एवरेज निकाला है जिससे हमें इंडिविजुअल funds का नहीं बल्कि पूरे पोर्टफोलियो का रिटर्न पता चलता है। दूसरी तरफ अगर हम stocks का पोर्टफोलियो का एवरेज देखें तो 0 + 0 + 0 + 2 + 2, फिर +18 + 18 + 18 + 26 + 30। तो इन सारे इंडिविजुअल stocks के रिटर्न को हमने ऐड किया और इसको हम डिवाइड करेंगे 10 से, तो आंसर आता है 11.4% जो हमारे पोर्टफोलियो का रिटर्न होता है। तो इस कैलकुलेशन के हिसाब से यहाँ पे stocks के पोर्टफोलियो का एवरेज रिटर्न सिर्फ 11% आता है और mutual fund का रिटर्न 14% का आ रहा है। तो क्लियरली इस हिसाब से mutual fund पोर्टफोलियो जीत रहा है। अब मैंने ये क्वेश्चन काफ़ी सारे लोगों से पूछा था और मेजोरिटी लोगों ने इसका आंसर इसी तरह कैलकुलेट करके दिया था, लेकिन ये कैलकुलेशन गलत है। कंपाउंडिंग के मामले में हम चीज़ों को बस यूं ही सिंपली ऐड नहीं कर सकते। इसके लिए हमें इन सारे stocks का एक्चुअल रिटर्न देखना होगा, फिर हम उसे कैलकुलेट करेंगे। अब दोस्तों ये चीज़ मैं आप लोगों को एकदम सिंपल करके समझाता हूँ, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट इन्वेस्टिंग में बहुत ही कम लोगों को ये समझ आता है, लेकिन मैं इसे इस तरह समझाऊंगा कि किसी भी स्कूल के बच्चे को बहुत ही आसानी से ये समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने एक टेबल बनाया है जहाँ पे मैंने 10 mutual funds का अलग अलग कॉलम बनाया है। तो क्योंकि हर एक mutual fund में 1-1 लाख रुपए इन्वेस्ट किया गया था, तो मैंने स्टार्टिंग अमाउंट 1 लाख लिख दिया है और फिर 5 mutual fund से हमें 13% का रिटर्न मिला था। तो इस हिसाब से 20 साल में 13% के रेट से 1 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट 11 लाख का होता है। तो इन सारे कॉलम में आप देख सकते हो 11 लाख शो हो रहा है। फिर 20 साल में 14% के रेट से 1 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट 13 लाख का होता है, यानी कि 1% एक्स्ट्रा रिटर्न के बदले 2 लाख रुपए का एक्स्ट्रा प्रॉफिट। तो यहाँ पे ये दो कॉलम में 13 लाख हमें दिख रहा है। और फिर 20 साल में 17% के रेट से 1 लाख रुपया 23 लाख में ग्रो होता है। अब यहाँ पे 3% एक्स्ट्रा रिटर्न है, जिसके बदले हमें 10 लाख रुपीस का एक्स्ट्रा प्रॉफिट दिख रहा है। तो बाकी के 3 mutual funds में भी इस सेम अमाउंट हमें शो हो रहा है। तो अगर हम इन सब का इन सारे mutual funds के प्रॉफिट का टोटल करेंगे तो ये मोंटी के mutual fund पोर्टफोलियो का टोटल प्रॉफिट होगा, जो होता है 1.5 करोड़। यानी कि मोंटी का mutual fund में इन्वेस्ट करके एक mutual fund का पोर्टफोलियो बना के इन रेट्स के हिसाब से 10 लाख रुपया 1.5 करोड़ में ग्रो होता है। तो अगर आप CAGR calculator में यानी कि कंपाउंडिंग कैलकुलेटर में जाके ये डेटा एंटर करते हो 10 लाख रुपीस से 1.5 करोड़, तो ये हमें 14.4% का रिटर्न शो करता है। अब ये अमाउंट इंटरेस्टिंगली हमारे सिंपल एवरेज के जितना ही आ रहा है। लेकिन अब हम बात करते हैं सनी के stock पोर्टफोलियो की, और ये सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट होगा। तो सनी को 3 stock से लॉस हुआ था, क्योंकि अगर आप डायरेक्ट stock में इन्वेस्ट करते हो तो आपका पूरा पैसा डूब भी सकता है, mutual fund में ऐसा नहीं होता है। तो इसीलिए 10 में से 3 stock सनी के फेल हो गए, मतलब जीरो हो गए, तो उसको हमने यहाँ पे काउंट ही नहीं किया है। फिर 2 stock से उसको सिर्फ 2% का ईयरली रिटर्न मिला, मतलब वो stock भी कुछ खास ग्रो नहीं हुए और ऑलमोस्ट फेल हो गए, क्योंकि 2% के रेट से 20 साल में 1 लाख रुपया डबल भी नहीं होता है, वो सिर्फ 1.4 लाख में ग्रो होता है। तो बेसिकली 10 में से 5 stock सनी के फेल हो गए, लेकिन बाकी के 5 stock में क्या हुआ वो हम देख लेते। तो बचे हुए 5 में से 3 stocks 18% के रेट से ग्रो हुए थे, तो इस हिसाब से 20 साल में 1 लाख रुपया 27 लाख में ग्रो होता है। फिर एक stock 26% के रेट से ग्रो होता है, तो 20 साल में 1 लाख रुपया एग्जैक्ट 1 करोड़ में ग्रो होता है। और फिर आखिरी stock जो 30% के रेट से ग्रो हुआ था वो 1 लाख रुपया 1.9 करोड़ में ग्रो होता है। तो ये सिर्फ 5 stock का रिटर्न ही 3.7 करोड़ का होता है। तो अगर हम यहाँ पे अभी सनी का stock पोर्टफोलियो का रिटर्न कैलकुलेट करें तो उसने 10 लाख रुपए एक्चुअली में इन्वेस्ट किया था, जिसमें से कुछ stocks फेल हुए और कुछ ग्रो हुए, तो उसका 10 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट 3.7 करोड़ में ग्रो होता है। तो अब हम इसका CAGR यानी कंपाउंडेड रिटर्न चेक करेंगे तो ये ऑलमोस्ट 20% का होता है। तो ये है सही तरीका पोर्टफोलियो की रिटर्न को कैलकुलेट करने का। अब दोस्तों अगर हम यहाँ पे कंपेयर करें तो mutual fund पोर्टफोलियो 10 लाख से 1.5 करोड़ का हुआ था और stock पोर्टफोलियो 5 stock फेल होने के बाद भी 3.7 करोड़ में ग्रो होता है। तो ये है डायरेक्ट stock में इन्वेस्ट करने का मैजिक। अब दोस्तों इतना ही नहीं, अगर हम थोड़ा सा और फ्यूचर का कंपैरिजन करें तो यहाँ पे आपके होश उड़ जाएंगे, क्योंकि अगर हम इसी पोर्टफोलियो का अगले 10 साल का और रिटर्न देखें यानी कि 30 साल में क्या होता है, तो ये डेटा काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। तो पहले हम mutual fund पोर्टफोलियो को देख लेते हैं। 13% के रेट से वो 5 mutual funds 20 साल में 1 लाख से 11 लाख हुए थे, लेकिन अब 10 साल और वेट करने पे ये 39 लाख में ग्रो हो जाते हैं। और 14% के रेट से 1 लाख 13 लाख हुआ था, लेकिन अब ये 50 लाख का हो जाता है। और 17% के रेट से 1 लाख रुपया 23 लाख हुआ था, लेकिन अब ये 1.1 करोड़ होता है। तो ये पूरा mutual fund का पोर्टफोलियो 10 लाख से 20 साल में 1.5 करोड़ का हुआ था और 30 साल में 6.3 करोड़ का होता है।
और अगर अभी हम इसका पोर्टफोलियो का रिटर्न चेक करेंगे तो ये 14.8% का होता है। पहले ये 14.4% का था, तो ये थोड़ा सा इंक्रीज हो गया है। ये ऐसा क्यों हुआ है, ये चीज़ मैं आप लोगों को थोड़ी देर में समझाने वाला हूँ, क्योंकि stock के पोर्टफोलियो का रिटर्न और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाएगा, क्योंकि वो 10 लाख से 40 करोड़ का हो जाता है। 20 साल में वो 3.7 करोड़ का हुआ था, लेकिन सिर्फ 10 साल बाद वो 40 करोड़ के ऊपर निकल जाता है, क्योंकि वो एक stock जो 26% के रेट से ग्रो हुआ था, वो अकेला stock ही 10 लाख से 10 करोड़ का हो जाता है। इतना तो वो पूरा mutual fund का पोर्टफोलियो भी ग्रो नहीं हुआ था। और जो stock 30% के रेट से ग्रो हुआ था तो वो तो 26 करोड़ में ग्रो हो गया है। तो अगर हम यहाँ पे एनालाइज करेंगे तो सिर्फ ये दो stocks नहीं, इस पूरे stock पोर्टफोलियो का गेम चेंज कर दिया है। और अभी अगर हम इसका रेट ऑफ रिटर्न चेक करेंगे, इस पूरे पोर्टफोलियो का रिटर्न, तो वो 22% का हो रहा है। पहले ये 20% का था और अभी ये 22% का हो गया है। तो यहाँ पे अगर आप नोटिस करोगे तो आपके बिना कुछ काम किए आपके पोर्टफोलियो का रिटर्न अपने आप बढ़ता जा रहा है। अब आप पूछोगे कि ये कैसे हो सकता है, तो इसका रीज़न ये है कि जो आपके पोर्टफोलियो का विनिंग stock है, यानी 30% वाला stock, वो आपके पूरे पोर्टफोलियो को एक मैग्नेट की तरह अपने डायरेक्शन में लेके जाएगा, जिसकी वजह से धीरे धीरे करके कुछ सालों बाद आपके पूरे पोर्टफोलियो का भी ओवरऑल रिटर्न बढ़ता रहेगा और वो 30% की तरफ जाता रहेगा। तो ये भी एक कंपाउंडिंग का इंटरेस्टिंग सीक्रेट है जो किसी भी middle class इंसान को पता होता ही नहीं है। और इसीलिए जितने भी एंजल इन्वेस्टर्स होते हैं तो वो बहुत सारे छोटे छोटे इन्वेस्टमेंट्स करते हैं बहुत सारे स्टार्टअप्स में, क्योंकि बाई चांस अगर गलती से एक स्टार्टअप सक्सेसफुल हो गया और वो बहुत ज़्यादा अच्छे रेट से ग्रो हो गया, जैसे कि 25, 30 या 40% के रेट से, क्योंकि स्टार्टअप ऐसे रेट से ग्रो हो सकते हैं, तो उस एक स्टार्टअप से उनकी लाइफ बदल जाती है और उनके पूरे पोर्टफोलियो का रिटर्न उससे ग्रो हो जाता है। तो यही पोर्टफोलियो का मैजिक हमें stock market में यूज़ करने मिलता है कि चाहे आप कितने भी stocks में इन्वेस्ट करो, जिस भी stock में आप इन्वेस्ट करते हो तो आप उसमें ज़्यादा से ज़्यादा वही अमाउंट लूज़ कर सकते हो जो आपने उसमें इन्वेस्ट किया था। तो आपका जो डाउनसाइड है उसकी एक लिमिट होती है, आपके इन्वेस्ट किए हुए पैसों से ज़्यादा आप लूज़ नहीं कर सकते। एक एक लाख रुपए अगर आपने गलत stock में इन्वेस्ट किया तो उससे ज़्यादा आपका लॉस नहीं होगा, आपका लॉस वहीं पर रुक जाएगा। लेकिन जब आप प्रॉफिट कमाओगे तो उसके अपसाइड की कोई लिमिट नहीं होती है। जैसे एक ही सक्सेसफुल stock ने 10 करोड़ का प्रॉफिट दे दिया या 26 करोड़ का प्रॉफिट दे दिया, तो फिर वो वहाँ से ग्रो होता रहेगा, तो उसका डिविडेंड ही हर साल 5-10 लाख का होगा और फिर वो stock वहाँ से और ग्रो होता रहेगा और आपके लिए बहुत ज़्यादा वेल्थ क्रिएट करता रहेगा। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है stock market की कि जिसके पास नॉलेज है तो वो यहाँ पे अपने लाइफ टाइम में काफ़ी बड़ी वेल्थ क्रिएट कर सकता है और middle class से rich भी बन सकता है और सिर्फ डिविडेंड इनकम पे आराम से रिटायर हो सकता है। क्योंकि सिर्फ डायरेक्ट stocks में ही ऐसा पावर होता है कि आपका 1-2 लाख रुपए का अमाउंट 10-20 करोड़ में ग्रो हो सकता है। क्योंकि आज की तारीख में अगर आपको किसी प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना है तो आपको एक बहुत बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट करना होता है, आप उसमें डाइवर्सिफाई नहीं कर सकते। लेकिन stocks में आप छोटे से अमाउंट को आसानी से डाइवर्सिफाई भी कर सकते हो और 1-2 लाख रुपया बहुत बड़ी कीमत नहीं है, क्योंकि हर middle class इंसान अपने लाइफ टाइम में इससे ज़्यादा कमा के इन्वेस्ट करेगा ही। तो stock market का नाम खराब इसीलिए है क्योंकि अगर आप वैसे अच्छे stocks नहीं पिक करते हो या फिर उनको बाय करने के बाद छोटे प्रॉफिट्स पे उन्हें सेल कर देते हो, तो फिर आप यहाँ से कुछ खास वेल्थ क्रिएट नहीं कर पाओगे और आप ब्लेम करोगे stock market को।
इसीलिए वॉरेन बफेट ने कहा था कि the stock market is a device for transferring money from impatient to the patient. तो mutual fund और डायरेक्ट stock इन्वेस्टिंग का सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि mutual fund से आपके जो प्रॉफिट का रेंज होता है वो लॉन्ग टर्म में यूजुअली 10 से 15% के बीच का होता है। मतलब आपको 10% से बहुत कम भी रिटर्न नहीं मिलना चाहिए और 15% से बहुत ज़्यादा भी मिलने के चांसेस नहीं होते। अब इसकी कोई गारंटी तो नहीं है, कोई भी ये चीज़ गारंटी के साथ नहीं कह सकता कि आपको इतना ही परसेंटेज मिलेगा, लेकिन पास्ट के हिसाब से हमको कुछ ऐसा ही देखने मिला है। तो ये एक अच्छी भी चीज़ है और बुरी भी, क्योंकि जो न्यू इन्वेस्टर्स है वो आसानी से किसी mutual fund में SIP करके FD और दूसरे फिक्स्ड इनकम प्लान के मुकाबले आसानी से अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। लेकिन बुरी चीज़ ये भी है कि आप mutual fund से कितना भी ट्राई कर लो, 14-15% से ज़्यादा रिटर्न आप यहाँ से एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। तो इसीलिए अगर आप सिर्फ एक ही लार्ज कैप mutual fund में SIP करते हो तो आप ऑलरेडी बहुत बढ़िया तरीके से डाइवर्सिफाइड हो जाते हो, क्योंकि किसी भी mutual fund में 10-20 stock से ज़्यादा ही होते हैं और फिर आप SIP के जरिए उसे बाय करते हो तो आपकी एंट्री भी डाइवर्सिफाइड हो जाती है, जिसको मैं टाइम डाइवर्सिफिकेशन कहता हूँ। तो एक ही mutual fund में SIP करके आपको portfolio diversification plus time diversification मिल जाता है, जिससे नो डाउट आपका रिस्क बहुत कम हो जाता है। लेकिन अगर आपके पास फ्री टाइम है और आप ज़्यादा mutual funds को रिसर्च करने में टाइम, एनर्जी और पैसा लगाते हो ये सोच के कि आपको ज़्यादा funds में इन्वेस्ट करके ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा, तो आप शायद अपना टाइम और पैसा वेस्ट करोगे। तो इसीलिए फाइनली मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा कि ऐसा नहीं है कि mutual funds बेस्ट है या डायरेक्ट stock में इन्वेस्ट करना बेस्ट है, ये बस आपकी सिचुएशन पे डिपेंड करता है। अगर आपको इन्वेस्टिंग में इंटरेस्ट नहीं है या आपको अपने इन्वेस्टमेंट्स काफ़ी सिंपल रखने हैं तो आप mutual fund में इन्वेस्ट कर सकते हो। लेकिन अगर आपको stock market में इंटरेस्ट है या आपके पास ज़्यादा टाइम है रिसर्च करने के लिए और आपको अच्छी वेल्थ बिल्ड करनी है, तो फिर stock market आपके लिए अच्छा ऑप्शन रहेगा। क्योंकि मैंने खुद अपनी इन्वेस्टिंग की जर्नी की शुरुआत mutual fund से की थी, लेकिन जब मुझे ये चीज़ समझ आई जो आज मैंने आप लोगों को बताया कि थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट देके नॉलेज गेन करके अगर आप ज़्यादा रिटर्न कमा लेते हो तो सेम अमाउंट इन्वेस्ट करने से 6 करोड़ के बदले 40 करोड़, इतना बड़ा फर्क पड़ सकता है। तो ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। तो इसीलिए नो डाउट आप stock market से अच्छी वेल्थ बिल्ड कर सकते हो, लेकिन बिना नॉलेज के आप इसमें पैसा लूज भी कर सकते हो, क्योंकि बहुत सारे लोग डायरेक्ट stock market में बड़ा बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट कर देते हैं जबकि उनके पास कुछ खास नॉलेज होती नहीं है, और फिर वो लॉस लेके एक ट्यूशन फी पे करते हैं stock market को जो लाखों में होती है। इसीलिए मैंने stock market का कोर्स लॉन्च किया, ना कि mutual fund का, ताकि वो सारी नॉलेज stock इन्वेस्टिंग की मैं आप लोगों के साथ share करूं। तो अगर आप stock market से जल्दी फाइनेंशियल फ्रीडम अचीव करके वेल्थ बिल्ड करना चाहते हो तो मेरे कोर्स की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप वहां जाके उसकी डिटेल्स चेक कर सकते हो। क्योंकि stock market में लॉस लेने से रिफंड नहीं मिलता है, लेकिन यहाँ पे इस कोर्स में आपको 7 डे की रिफंड पॉलिसी मिलेगी। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने जरूर मिला होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और इस वीडियो को share करना अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर के साथ जो कंफ्यूज है कि उन्हें stock market में इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर mutual fund में। और दोस्तों अगले वीडियो में हम एक बहुत ही interesting topic dividends versus rent के ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं। तो उसके बारे में आपके पास जो भी क्वेश्चन है आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओ, ताकि मैं उसे आने वाले वीडियोस में कवर कर लूँ।
तो इसीलिए वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करो, नहीं पसंद आया तो डिसलाइक करो। आपका वैल्यूएबल टाइम देने के लिए thank you and good bye.